Hello and welcome back my dear students, आप सबों को फिर से अपना YouTube channel Maa Asha E S point में स्वागत है। माय डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे सपोर्ट दी, इसके लिए मैं आपको तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। माय डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास में मैं आपको ट्वेल्थ के फिलॉसफी यानी दर्शन शास्त्र के दूसरे चैप्टर भगवत गीता का दर्शन के सभी वी वी आई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने वाले हैं, इसलिए आप लोग इसको ध्यान से देखेंगे। अगर आप हमारे YouTube Channel पे नए आए हैं तो प्लीज़ इसको SUBSCRIBE करेंगे, लाइक करेंगे और अगर वीडियो आपको पसंद आए होंगे तो अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। तो प्रथम क्वेश्चन क्या है? तो, तो प्रथम क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन भागवत गीता के अनुसार ईश्वर के अवतार है? कौन भागवत गीता के अनुसार ईश्वर के अवतार है? तो क्या होगा? अर्जुन, कर्ण, कृष्ण और भीम। तो क्या होगा? ये तो आप जानवे करते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा सी, कृष्ण। अब आगे है, देखिए आपके आसानी के लिए हमने इसके नीचे में इसका आंसर भी दे दिए हैं। और सबसे पहले आप क्या कीजिए, एक कॉपी और पेन लेकर के बैठिए। जितना हम बोल रहे हैं ना क्वेश्चन, पहले आप उसका आंसर लिखिए, उसके बाद हम जो बोलते हैं उसका आंसर उससे मिलाइए। उससे आपको अनुभव होगा कि आप अभी तक जो तैयारी किए हैं उसमें आपका कितना सही हो रहा है। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन की ओर कहते हैं कि भारतीय दर्शन में कर्म सिद्धांत के अनुसार कर्म का फल क्या हो सकता है? कर्म का फल क्या हो सकता है? तो क्या होगा इसका आंसर? बंधन या जीव जीवन में दुख या पुनर्जन्म या इनमें से सभी। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा बंधन। सॉरी, इसका आंसर होगा डी, इनमें से सभी होगा, इनमें से सभी होगा, डी इसका आंसर होगा। अब आगे है भगवत गीता का शाब्दिक अर्थ क्या है? भगवत गीता का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? ईश्वर का गीत, ईश्वर का अस्तित्व, ईश्वर का स्वरूप, ईश्वर की संख्या। तो इसका आंसर होगा ए, ईश्वर का गीत। अब आगे है निष्काम कर्म क्या है? कर्म का त्याग, कर्म फल का त्याग, सकाम का सकाम कर्म है, इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा बी, कर्म फल का त्याग। अब आगे है भगवत गीता में कौन से विचार पाए जाते हैं? निष्काम कर्म, योग की अवधारणा या लोक संग्रह या इनमें से सभी। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा इनमें से सभी। अब आगे है कि गीता का उपदेश है क्या है? सं, संकाम कर्म या निष्काम कर्म या कर्म से संन्यास या इनमें से सभी। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा निष्काम कर्म।
अब आगे है कि भगवत गीता में योग शब्द का प्रयोग किन अर्थ में हुआ है? तो समाधिवाचक या संबंधवाचक, ए और बी दोनों या दोनों में से कोई नहीं। तो क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर होगा डी, दोनों में से कोई, सॉरी इनमें से कोई नहीं होगा। भगवत गीता के योग का, योग शब्द का प्रयोग किन अर्थ में किया गया? तो इनमें से कोई नहीं होगा, डी इसका आंसर होगा। अब आगे है कि स्वधर्म का वास्तविक संबंध है, स्वधर्म का वास्तविक संबंध किससे है? समान धर्म से या वर्णाश्रम धर्म से या ए और बी दोनों से या इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा इसका भी आंसर? इनमें से कोई नहीं होगा। अब आगे है किनके मतानुसार गीता महाभारत का अंग है? आ, अरविंद घोष, महात्मा गांधी, डॉक्टर राधाकृष्णन या बाल गंगाधर तिलक। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा सी, डॉक्टर राधाकृष्णन। गीता में किनके विचार से ईश्वर की वाणी मानी गई है? गीता में किनकी विचार से ईश्वर की वाणी मानी गई है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा कृष्ण या अर्जुन या व्यास या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ए, कृष्ण। अब आगे है उपनिषद को कहा जाता है, मतलब उपनिषद को क्या कहा जाता है? योग विद्या, ब्रह्म विद्या, ज्ञान विद्या या इनमें से कोई नहीं। तो उपनिषद को कहा जाता है ब्रह्म विद्या। अब आगे है कि गीता में किस योग की चर्चा हुई है? गीता में किस योग की चर्चा हुई है? ज्ञान योग, भक्ति योग, कर्म योग या ये सभी। तो इसका आंसर क्या होगा? इनमें से ये सभी का चर्चा हुआ है। गीता की रचना किनके द्वारा की गई है? गीता की रचना किनके द्वारा की गई है? व्यास के द्वारा, कृष्ण के द्वारा, अर्जुन के द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा व्यास के द्वारा। अब आगे है निष्काम कर्म का मूल सिद्धांत क्या है? शारीरिक सुख या कर्तव्य के लिए कर, कर्तव्य या ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा कर्तव्य के लिए कर्तव्य, बी इसका आंसर होगा। अब आगे है महात्मा गांधी ने गीता को कहा, क्या कहा? माता, पिता, बाइबल या कुरान। तो महात्मा गांधी ने गीता को माता कहा, क्या कहा? माता। अब आगे है गीता के अनुसार योग है, क्या है? त्याग, समाधि या ईश्वर से मिलन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ईश्वर से मिलन। गीता के अनुसार योग है ईश्वर से मिलन। अब आगे है गीता रहस्य की रचना किसने की है? गीता रहस्य की रचना किसने की है? बाल गंगाधर तिलक, महात्मा गांधी, अरविंद घोष या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक। अब आगे है किनके अनुसार गीता कर्म का विज्ञान है? बाल गंगाधर तिलक, विनोबा भावे, अरविंद घोष या महात्मा गांधी। तो इसका आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक, ये इसका आंसर होगा।
अब आगे है, अनासक्ति योग नामक ग्रंथ की रचना किसने की? अनासक्ति योग नामक ग्रंथ की रचना किसने की? तो इसका आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक या महात्मा गांधी, अरविंद घोष या डॉक्टर राधाकृष्णन। तो इसका आंसर होगा महात्मा गांधी। अब आगे है, भगवत गीता को कर्मशास्त्र किसने कहा? भगवत गीता को कर्मशास्त्र किसने कहा? भगवान दास या बाल गंगाधर तिलक, गांधी जी, पंडित नेहरू। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक। कहते हैं गीता में मोक्ष के कौन कौन से मार्ग बताए गए हैं? गीता में मोक्ष के कौन कौन से मार्ग बताए गए हैं? ज्ञान, कर्म, भक्ति, ये सभी। तो इसका आंसर होगा ये सभी। त्रिगुण होते हैं क्या? तम, तमोगुण, रजोगुण या तम, रज या गुण, इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा? त्रिगुण होते हैं। तो इसका आंसर होगा रज, रजोगुण। इस, इसका आंसर होगा रजोगुण, रज। यानी कि गीता में परमात्मा के कौन स्वरूप बतलाए गए हैं? गीता में <clears throat> परमात्मा के कौन स्वरूप बतलाए गए हैं? व्यक्त, अव्यक्त, व्यक्त एवं अव्यक्त या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा सी, व्यक्त और एवं अव्यक्त, सी इसका आंसर हुआ। अब आगे है, किन किसके अनुसार गीता माता है? तो क्या होगा? वही क्वेश्चन को थोड़ा सा उल्टा करके पूछा गया। तो बाल गंगाधर तिलक, विनोबा भावे, अरविंद घोष या महात्मा गांधी। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर आप लोग बताएंगे, इसका आंसर हम बिल्कुल नहीं बताने वाले। आप हमें कमेंट में बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा। अब आगे है, किसके अंतिम भाग को उपनिषद कहते हैं? पुराण, ज्ञान, वेद या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा वेद। वेद के अंतिम भाग को उपनिषद कहा जाता है। अब आगे है, गीता में स्वधर्म का क्या अभिप्राय है? जिस वर्ण जिस वर्ण का जो स्वाभाविक कर्म है वही उसका स्वधर्म है। वर्गों के वर्णेतर कर्म ही उनका स्वधर्म है या उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ए, जिस वर्ण का जो स्वाभाविक कर्म है वही उसका स्वधर्म है, ये इसका आंसर होगा। अब आगे है, गीता में योग शब्द का व्यवहार हुआ आत्मा से मिलन का, परमात्मा आत्मा का परमात्मा से मिलन का, परमात्मा से मिलन का या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा आत्मा का परमात्मा से मिलन का, बी इसका आंसर होगा। अब आगे है, वेद कितने हैं? वेद कितने हैं इसको भी हम नहीं बताने वाले, आप हमें कमेंट में बताएंगे कि वेद कितने हैं, वेद कितने प्रकार के हैं और कौन-कौन से वेद हैं, ये आप हमें कमेंट में बताएंगे।